पूर्मंत्री इमर्ती देवी उन्हें दिल्ली में बधाई देने मुलाकात के दौरान इमर्ती देवी भाव को गई और इस दौरान महाराज ने उनको गले लगा लिया जिसके बाद इमर्ती देवी ने तस्वीर ट्वीटर पर सियर की थी और तभी से कॉंग्रेस के नेता उन्हें ट्रोल कर रहे थे हालार तो यह हो गए थे कि टोलर के निशाने पर आने के बाद इमर्ती देवी ने उस तस्वीर को स्टोशल मीडिया से हटा दिया था लेकिन इमर्ती इतनी भी सहज नहीं थी कि वो ट्विटर से अपनी फोटो हटा दे और टोल करने वाले कॉंग्रेसियों को कोई जबाब नहीं दे इमर्ती ने कॉंग्रेसियों की बोलती बंद करते हुए कहा कि जो लोग फोटो को लेकर आलोचना कर रहे हैं उन्हें भावनाओं की पहचान नहीं है उन्होंने कहा कि माराज मंत्री बने तो हमारे मन में उनकी प्रतिस समान की भावना थी इतना ही नहीं उन्होंने कहा कि कॉंग्रेसियों से लेकर बीजेपी में आने के बाद भी माराज का समान करती हूँ क्योंकि माराज मेरे लिए भगवान के समान और एक पिता के समान है इमर्टी देवी ने कहा कि ऐसे में जिनको जो कहना है वो कहे मुझे कोई परवार है दरसल इमर्टी देवी जोतराद सिंध्या की कटर समर्थक है कॉंग्रेस के रिशासन काम में इमर्टी देवी ने कहा था कि महाराज कहेंगे तो मैं कुए में भी कूच जाओंगी वहीं जोतराच सिंध्या के स्थीफे के बाद कमनलाद के सरकार्म मंत्री पद त्याग इमर्ती देवी भी बीजेपी में आ गई थी बीजेपी में भी इमर्ती देवी मंत्री बनी लेकिन उप्चुनाओं में वो हार गई थी फिलाल जब कॉंग्रेस के नेता और पूर मोखी मंद्री का मलना थी मर्ती देवी को आइटम कह सकते हैं तो फिर इसी बात को लेकर कॉंग्रेस को छोटे नेताओं की मास्तिक्ता का अंदाजा लगा जा सकता है इस खबर में फिलाल इतना है खबर को लेकर आपकी राय क्या है कमेंट का ज़रूर बताएं साथी मत परदेश से उड़ी तमाम खबरे देखने के लिए देखते रहें विकेन विजन भी धन्यवाद